हेलो एवरीवन, आज है 2024 का एक जनवरी, नए नए साल की ये शुरुआत थी और सुबह बहुत अच्छा मौसम था तो सोचा कि अफ़ज़ान को मतलब Garden ले जा लेते हैं, बच्चा खुश हो जाएगा। और अफ़ज़ान को ऐसे पास में Botnical garden है तो सोचा कि ज़्यादा सुबह क्राउड नहीं होगा तो 11 बजे हम लोग आ चुके थे कि थोड़ा सा ऐसे घुमा लेंगे और कहीं ना कहीं फ्रेश एयर भी हम लोग को मिल जाएँगी, क्योंकि हम जनरली ऐसे बाहर हवा में या ऐसे Garden में नहीं आते हैं क्योंकि थोड़ा दूर पड़ता है और हमेशा क्राउड होता है बहुत ज़्यादा। तो हम लोग ने सोचा आज थोड़ा जल्दी जाते हैं, अच्छा लगता है सुबह सुबह फ्रेश माइंड भी लगता है, अफ़ज़ान भी खुश हो जाएगा और एक साल का पहला दिन है तो सोचा कि थोड़ा सा अच्छा वाइब मिलता है, थोड़ा सा माइंड भी रिलैक्स होता है। और हम लोग ग्यारह बजे ही सोच रहे थे कि नाश्ता वाश्ता करके जल्दी से निकल जाएंगे और थोड़ा बहुत अफ़ज़ान खेल लेगा, हम लोग थोड़ा घूम लेंगे और मूड फ्रेश हो जाएगा। तो हम लोग आ चुके थे और हमें लगा था उतना क्राउड नहीं होगा, बट हाँ था नहीं उतना क्राउड, थोड़ा बहुत था जो जनरली बच्चे, हर कोई फैमिली अपने जो बच्चों को लेकर आए थे। और यहाँ पे एक आर्टिफिशियल वाला जिराफ था और हम अफ़ज़ान को चिढ़ा रहे थे कि ये जिराफ है और वो बोल उसने समझ लिया कि नहीं ये जिराफ का स्टैचू है। बहुत ज़्यादा इसका शार्प माइंड है कि चीज़ें को ना भूलता नहीं है और इसे चीज़ें समझती है, डमी क्या है, फेक क्या है, रियल क्या है, चीज़ें समझता है ये। और यहाँ पे बहुत अच्छा नीट एंड क्लीन था Garden, पूरा साफ़ था, बहुत अच्छा लग रहा था। मॉर्निंग में बहुत अच्छी सफाई चल रही थी और साथ ही में यहाँ बहुत सारे झूले थे। हम लोग मॉर्निंग में आए थे इसलिए काफ़ी कुछ खाली था, अदरवाइज़ ये पूरा इतना भरा रहता है कि आपको वेटिंग में खड़े खड़े रहना पड़ेगा। इससे पहले मैं एक बार और आ चुकी थी, शाम में आए थे हम लोग साढ़े पाँच छः बजे, तो बिल्कुल भी हमें मतलब बच अफ़ज़ान को कुछ भी खेलने मिला ही नहीं था क्योंकि इतना क्राउड था। तो थोड़ा बहुत हम लोग उसको मतलब उसका मूड भी अच्छा हो रहा था, उसे अच्छा लग रहा था। बहुत टाइम बाद वैसे खुला Garden में आया। मॉल कुछ भी बोलो पैक रहता है, लिमिटेड चीज़ें होती है, लेकिन ऐसे Garden में जो आ, जो फ्रेश एयर मिलती है और उसके बाद में जो एक अलग सा वाइब मिलता है, एक अलग से माइंड रिलैक्स होता है, वो कहीं नहीं होता है। तो मुझे तो ऐसा लगा कि अभी मैं उसे हर पंद्रह दिन में एक बार ये Garden ज़रूर लाऊंगी। घर से दो चार किलोमीटर दूर है, बट इसमें आप खुद भी वॉक कर लो, बच्चा भी खेल ले और बहुत अच्छे से माइंड रिलैक्स होता है। मॉर्निंग में ग्यारह बजे और बच्चा एक आध घंटा खेल ले, मूड एकदम रिलैक्स हो जाता है। वहाँ खाने के भी ऑप्शन है, मैं आपको दिखाऊंगी। कैफेटेरिया भी है, अगर आप लोग चाहो तो आप अपने स्नैक्स लेकर आ जाओ, चाहो तो आप वहाँ स्नैक्स बाय करके खाओ। जूस है, स्नैक्स है, नाश्ता, इडली डोसा, बहुत अच्छा फ्रेश जूस मिलता है। बहुत अच्छी जगह है कि बच्चे के साथ एक Outing हो जाती है, एक, एक काइंड ऑफ Picnic टाइप हो जाता है। आप घर से सामान ले आओ और वहाँ पे आराम से बैठ के इंजॉय करो। तो यहाँ उसने पूरे जो झूले थे, थोड़े बहुत झूले उसने खेल लिया। उसके बाद यहाँ पे आ गया था थोड़ा सा सैंड खेलने, उसे बहुत पसंद है। और यहाँ पे ओपन जिम था तो थोड़ा बहुत हम लोग ने वहाँ मस्ती के देख सकते, इतना नीट एंड क्लीन था ये Garden, बहुत अच्छा लग रहा था। जैसे एकदम साफ़ सफाई, इतने सारे वर्कर्स थे यहाँ पे इसे मेंटेन करने के लिए, बहुत अच्छा लग रहा था। और ज़्यादा क्राउड भी नहीं थे तो मज़ा आ रहा था हम लोग को बहुत। और एकदम हल्की हल्की ठंडी ठंडी धूप थी और दिन का भी शुरुआत बहुत अच्छी हुई है फैमिली के साथ में। और मेरा तो ये मानना है कि छोटी छोटी चीज़ों में खुश खुश होना चाहिए, because इससे माइंड भी रिलैक्स रहता है छोटी छोटी चीज़ें रहती है बट इससे मूड बहुत अच्छा फ्रेश हो जाता है। हम लोग ने बहुत घूमे, बहुत बड़ा है। आप चाहो तो यहाँ पे एक पास भी बनता है, वॉकिंग का एक पास होता है जिससे आप चार्ज कर लो और आपको कभी भी कोई भी टाइम में यहाँ पे एंट्री मिल जाती है। मुझे इसके सारे रूल्स तो नहीं पता है, लेकिन वहाँ मैंने ऐसे बोर्ड में देखा था। और यहाँ पे पेंटिंग होती है, योगा के लिए भी अलग से जगह है और बहुत अच्छा लग रहा था। यहाँ पे शायद कोई कंपटीशन भी होता होगा तो प्रॉपर हर चीज़ का था। ये देख सकते हैं यो, योगा के लिए स्टेज था, यहाँ पे योगा होता है और देख सकते हो कितना नीट एंड क्लीन था और अच्छा लग रहा था हम लोग को भी। अफजान भी खुश हो रहा था, बहुत मस्ती करे हम लोग ने यहाँ पे, पूरा Garden घूमे हैं। यहाँ पिकॉक भी था, लास्ट टाइम लास्ट टाइम हम आए थे तो यहाँ पिकॉक था, इस बार नहीं दिख रहा था वो। और देख सकते हो पूरा एकदम मतलब इतना अच्छे से यहाँ पे देखो फ्रेश वाला हम लोग जूस, हम लोग बहुत थक गए थे, धूप भी थी तो सोचा कि जूस पी लेते, तो हमने फिर फ्रेश वाला अपने लिए ऑरेंज वाला जूस लिया। लेकिन अफजान रुकने को तैयार नहीं था, उसको था कि और घूमते और चलो कहीं पे खेलेंगे, लेकिन हमने कहा पहले थोड़ा जूस पी लेते, एनर्जी आ जाएगी, क्योंकि हम लोग एक डेढ़ घंटे से घूम रहे थे। और देख सकते हो पूरी नीट एंड क्लीन था ये पूरा। यहाँ पे आप चाहो तो अपने स्नैक्स लाके भी बैठ के खा सकते हो, अदरवाइज़ यहाँ चाइनीज़ और साउथ इंडियन दोनों ब्रेकफास्ट अवेलेबल थे। हम लोग ने तो ब्रेकफास्ट नहीं किया क्योंकि मैं घर से पोहा खा के निकले थे हम लोग, बस हम लोग ने जूस पिया है। और यहाँ अफजान ने भी थोड़ा सा जूस पिया, अच्छा फ्रेश जूस था, टेस्टी था। उसके बाद हम लोग को यहाँ कुछ एक्टिविटी हो रही थी, सोचा जाते जाते कुछ एक्टिविटी भी कर लेते हैं, मज़ा आ जाएगा। तो यहाँ पे जिप लाइन था और साइकिलिंग थी और जंपिंग था, बहुत सारी चीज़ थी बच्चों के लिए। और सबके अलग अलग चार्जेस होते हैं, तुरंत वहाँ चार्ज दो और वो उस, उस जो भी है एक्टिविटी को एंजॉय करो। तो हमने यहाँ पे अफजान के लिए एक जंपिंग वाला था, सोचा उसको कर देते, उसे बहुत पसंद आता है। तो यहाँ पे हम देख सकते हो ऑलरेडी यहाँ कुछ बच्चे एक्टिविटीज़ कर रहे थे। साल की शुरुआत इतनी अच्छी हैप्पी मूड से, हैप्पी एकदम वाइब आ रहा था, बहुत अच्छा पॉजिटिव लग रहा था, आके बहुत अच्छा लग रहा था, मूड एकदम रिलैक्स था क्योंकि मौसम भी इतना अच्छा था और एकदम एकदम अंदर से बहुत ही सेटिस्फेक्शन मिल रहा था, क्योंकि ना पता नहीं Garden में आओ और एकदम जो ताज़ी हवा मिलती मॉर्निंग की, मज़ा आ जाता है। और यहाँ देख सकते हो अफजान ने जंपिंग वाला है वो इंजॉय किया। ये पर एक्टिविटी फिफ्टी रुपीज़ समथिंग कुछ था और थोड़ी देर ही करा, उसके बाद में उसने जिप लाइन देख लिया था तो उसको था कि मैं भी जिप लाइन देखने जाऊंगा, तो मेरे हस्बैंड को था ठीक है मैं जिप लाइन कर लेता हूँ, मुझे तो नहीं कुछ करना था एक्टिविटी, मैं बस इन लोग को देख देख के ही खुश हो जाती हूँ, क्योंकि मुझे अभी इतना सुबह सुबह कोई एक्टिविटी करने का बिल्कुल वो नहीं था, मैं बस इंजॉय कर रही थी। और साथ ही में Garden के अंदर ही एक लेक है, बहुत ही अच्छा लेक है, ये भी नीट एंड क्लीन। यहाँ बोटिंग भी होती है, बट थोड़ा सा धूप निकल चुकी थी तो मेरे को बोटिंग करने का तो मन नहीं हुआ यहाँ पे। और ऊपर में जिप लाइन का था और यहाँ हम लोग आ चुके थे ऊपर में। बहुत अच्छे अच्छे यहाँ ट्री हाउस भी बने थे, मतलब ट्री को कटिंग करके इतने अच्छे अच्छे यहाँ पे ना ट्री हाउस टाइप का था ना कि आप ऊपर बैठ के भी इंजॉय करो, फोटोज़ खिंचाओ और उसके बाद में व्यू का मज़ा लो। सामने इतनी बड़ी बड़ी बिल्डिंग, नीचे लेक, वहाँ बोटिंग हो रही है और इतना अच्छा वाइब था। और ये साइड में ना दूर से मॉल भी दिख रहा होगा आपको, यही मॉल है जहाँ हम लोग अक्सर आया करते हैं। तो ये जस्ट मॉल के पास ही में है ये Garden बॉटनिकल, और काफ़ी बड़ा है, बहुत अच्छा है, नीट एंड क्लीन रखते हैं। मतलब फैमिली के साथ आके आप दो तीन घंटा चार घंटा आराम से यहाँ पे टाइम स्पेंड कर सकते हो। और यहाँ देख सकते हो मेरे हस्बैंड ने यहाँ पे जिप लाइन वाली वो एक्टिविटी किए थे, इसका भी चार्जेस थे।
और काफ़ी लंबा जिप लाइन था ये, बहुत मज़ा आ गया मेरे को। उनको देखकर ही मुझे अच्छा लग रहा था, मेरा भी मूड था लेकिन मैं काफ़ी देर से वॉक कर रहे थे हम लोग Garden में, तो थोड़ा सा टायर्ड भी हो चुकी थी। और बस अब ये सब एक्टिविटीज़ करने के बाद हम लोग को घर जाना था, क्योंकि घर जाके मुझे लंच भी बनाना था। बिल्कुल बाहर कुछ नहीं खाया हम लोग ने, सिर्फ जूस पिया है। और आने के बाद सोचा था घर में कुछ अच्छा बनाएंगे, खाएंगे और बिल्कुल अपना जो दिन है बहुत अच्छे से स्पेंड करेंगे फैमिली के साथ में। मज़ा आ गया मेरे को तो आज सुबह सुबह। और यहाँ पे देख सकते हो बहुत अच्छा सिटिंग एरिया भी था, जैसे एकदम वो नहीं पेड़ को काट के जो सिटिंग एरिया बनाते हैं, बहुत अच्छा लुक लग रहा था। और वहाँ अफजान खड़ा था, वो बिल्कुल आने को तैयार नहीं था, उसको था कि पापा आएंगे तो मैं जाऊँगा। और मेरे हस्बैंड वहाँ जिप लाइन करके वहाँ से आने वाले थे। और देख सकते हो ये ट्री हाउस टाइप का था, बहुत अच्छा लग रहा था मुझे देख के। और आऊँगी मैं जल्दी ही, और मतलब उसे मैं सोची हूँ कि हाँ, महीने में एक दो बार मैं उसे लेकर आऊँगी अफजान को, क्योंकि वो यहाँ के बहुत खुश था और हम लोग को भी बहुत अच्छा लगा। उसके बाद हम मैं हम लोग घर आ चुके थे। घर हमको आने में साढ़े बारह एक बज गए थे। आने के बाद मैं यहाँ पे फ़िश बनाने की तैयारी कर रही थी। फ़िश लेकर आ गए थे, बहुत दिन हो गया था फ़िश नहीं खाए थे। यहाँ मेरा मसाला ऑलमोस्ट हो चुका था और यहाँ पे मेरे फ़िश भी मैंने फ्राई करके रख लिया था। जल्दी जल्दी काम कर रही थी because भूख भी बहुत ज़ोरों से लग गई थी, थक गए थे, सुबह घूम कर आ गए थे। यहाँ सलाद हो गया था और ऑलमोस्ट मेरी जो फ़िश करी है वो कंप्लीट हो गई थी। उसके बाद कुछ मैंने आगे शूट नहीं किया। हम लोग ने अपना दिन जो मॉर्निंग की शुरुआत बहुत अच्छी करी है, अच्छा वाला लंच किया है। और यहाँ ऑलमोस्ट मेरी फ़िश करी का बस मुझे थोड़ा सा ग्रेवी को पकाना था। उसके बाद मेरी ऑलमोस्ट खाना रेडी था। ये फ़िश करी था, ब्राउन राइस और रोटी था। यही था मेरा आज का New year वाला Vlog. Vlog कैसा लगा ज़रूर बताइएगा। Thank you for watching.